हेलो दोस्तों, मैं राजेश यादव। आज हम आपको बताएंगे कि kaun si ac कहाँ प्रयोग की जाती है और क्या काम करती है। kaun si ac कहाँ प्रयोग की जाती है और क्या कार्य करती है, उसके बारे में विस्तार से जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके बारे में, AC के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे, तो पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा। AC के बारे में देखिए, सबसे पहले AC का hindi नाम वातानुकूलक होता है। AC मुख्य रूप से दो प्रकार की है, सॉरी तीन प्रकार की है, रूम AC, सेंट्रल AC और ऑटोमोबाइल AC। जो रूम AC होती है ये घर में प्रयोग की जाती है, किसी भी कमरे को ठंडा करने के लिए, छोटे स्थान को ठंडा करने के लिए, घर को ठंडा करने के लिए रूम AC का प्रयोग करते हैं। जिस AC का प्रयोग हम अपने ऑफिस या फिर कमरा को ठंडा करने के लिए करते हैं वो रूम AC के अंतर्गत आती है। दूसरा हमारा जो है सेंट्रल AC, ये सेंट्रल AC बड़े प्लांटों में प्रयोग की जाती है, जैसे कोई हॉल हो, होटल हो, सिनेमाघर हो, थिएटर हो, बीमार्ट हो, कोई शॉपिंग मॉल हो, जहाँ पे ठंडा करने का स्थान बहुत बड़ा होता है वहाँ पर सेंट्रल AC का प्रयोग किया जाता है। तीसरी जो हमारी है ऑटोमोबाइल AC, इस AC का प्रयोग हम गाड़ियों में करते हैं, अपने वाहनों में करते हैं, और ये अपने जो भी वाहन हमारे हैं सभी में कार AC के अंतर्गत आते हैं। जैसे इसमें कार AC है तो ऑटोमोबाइल AC के अंतर्गत आते हैं, जो गाड़ियों में प्रयोग की जाती है। इसके अलावा हमारा जो रूम AC है ये दो प्रकार के होते हैं। रूम AC दो प्रकार की होती है, विंडो AC और स्प्लिट AC। तो जो विंडो AC है वो विंडो AC देखते हैं कहीं खिड़कियों में लगाई जाती है। इसका आधा भाग घर के बाहर तथा आधा भाग घर के अंदर होता है, मतलब ये एक ही दीवार पे लगाई जाती है, जो कि इसको विंडो AC इसका नाम ही इसीलिए है क्योंकि ये विंडो में लगाई जाती है। विंडो का मतलब खिड़की, खिड़कियों में लगाई जाती है, इसलिए इसको विंडो AC के नाम से जानते हैं। और स्प्लिट AC, split AC का नाम स्प्लिट AC इसलिए क्योंकि स्प्लिट का मतलब होता है टुकड़ा। ये AC दो टुकड़ों में बटी होती है, इसमें एक टुकड़ा इसका आउटडोर और दूसरा इनडोर कहलाता है। और जो आउटडोर होता है वो छत पर रखा जाता है और जो इनडोर होता है वो घर के अंदर लगाया जाता है, जो ठंडा करता है। तो इसलिए इसको स्प्लिट AC, यानी ये दोनों AC रूम AC के ही अंतर्गत आती हैं, लेकिन ये विंडो यानी खिड़की में लगाई जाती है और इसका आधा भाग छत पर और आधा घर में लगाया जाता है। और जो हमारा इधर सेंट्रल AC दो प्रकार की है, सेंट्रल AC में पैकेज AC और चीलर AC। तो जो पैकेज AC होता है वो बड़े बड़े स्थानों को ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है और चीलर भी बड़े स्थान को ही ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है। लेकिन पैकेज AC, पैकेज AC का जो कंडेंसर होता है उसको हवा के द्वारा ठंडा करवा सकते हैं, लेकिन चीलर AC का जो कंडेंसर होता है उसको पानी के द्वारा ठंडा करवाया जाता है। पैकेज AC जो है ये कमरे को या किसी शॉपिंग मॉल को ठंडा करती है, लेकिन चीलर AC का प्रयोग हम बर्फ़ की फैक्ट्रियों में करते हैं जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ठंडा करना होता है, जहाँ पे बर्फ़ की सिल्लियाँ वगैरह जमाई जाती है, जहाँ बहुत ज़्यादा ठंडा करना होता है वहाँ पे चीलर AC का प्रयोग करते हैं। अब इसके अंतर्गत जो हमारा विंडो AC है, विंडो AC में तीन प्रकार हैं, समर AC, विंटर AC और ईयर राउंड AC. इसमें जो समर AC होती है, समर AC का प्रयोग हम सामान्य रूप से करते हैं, मतलब साधारण AC यानी विंडो AC. ये वो AC है जो गर्मी के मौसम में प्रयोग की जाती है और कमरे को ठंडा करने के लिए। तो जो गर्मी के मौसम में प्रयोग की जाती है कमरे को ठंडा करने के लिए, वो समर AC होती है। और दूसरा विंटर AC, विंटर AC वो होती है जो ठंडी के मौसम में प्रयोग की जाती है कमरे को गर्म करने के लिए। विंटर AC वो AC होती है जो ठंडी के मौसम में कमरे को गर्म करने के लिए प्रयोग किया जाता है। और तीसरा हमारा जो इसका है ईयर राउंड एयर कंडीशनर। ये ईयर राउंड एयर कंडीशनर वो एयर कंडीशनर होता है जिसका प्रयोग हम गर्मी और सर्दी यानी गर्मी और ठंडी दोनों मौसमों में प्रयोग कर सकते हैं। यानी ये गर्मी के मौसम में कमरे को ठंडा करती है और ठंडी के मौसम में कमरे को गर्म करती है। तो इसका प्रयोग हम आसानी से दो दोनों मौसमों में यानी किसी भी अवस्था में कर सकते हैं। इसमें एक रिवर्सिंग वाल्व लगा होता है, जिस वाल्व को ही हमें केवल घुमाना होता है एक बार, तो गर्मी के मौसम में कूलिंग प्राप्त होने लगती है और ठंडी के मौसम में हीटिंग प्राप्त होने लगती है। तो अगर ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसको समझ सकें लोग। धन्यवाद।